जिन महिलाओं को रिलेशन प्लान करते वक्त उनको काफ़ी ज़्यादा पेन महसूस होती है या जलन महसूस होती है, उनके लिए वीडियो मैंने बनाई है, क्योंकि इसका कारण दो तरह से होता है। पहला होता है एक्सटर्नल कारण, दूसरा होता है इंटरनल कारण। तो मैं सारे बारे में इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम harshita verma है और आपका मेरे channel twins my world care पे स्वागत है। तो होता क्या है कि महिलाओं के अंदर बहुत सारे हार्मोन के बदलाव होते रहते हैं। उनकी जो भी पीरियड साइकिल होती है, स्टार्टिंग से लेके जिस दिन पीरियड आता है उस दिन से लेके जब तक नेक्स्ट पीरियड स्टार्ट ना हो जाए तब तक उनके शरीर में बहुत सारे हार्मोन के बदलाव होते रहते हैं। ये जो हार्मोनल बदलाव होते हैं जिसकी वजह से उनके जो वेजाइनल डिस्चार्जेस होते हैं, जो सर्वाइकल म्यूकस होती है, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन आपको देखने के लिए मिलती है। क्योंकि जैसे ही आपका पीरियड ओवर हो जाता है उसके बाद से कुछ ऐसे डिस्चार्जेस भी हल्के फुल्के आते हैं और ये डिस्चार्जेस की कंसिस्टेंसी धीरे धीरे अलग ही बनने लगती है जब उनका ओवल्यूशन होता है, यानी कि जब अंडा शरीर से निकलने वाला होता है उस टाइम पे इनका डिस्चार्ज अलग होता है। यानी कि स्टिकी सा डिस्चार्ज होगा, बिल्कुल क्लियर ट्रांसपेरेंट डिस्चार्ज होगा, लसलसा सा डिस्चार्ज होगा, जिसकी वजह से आपको ये समझ जाना चाहिए कि आपके शरीर से अंडा रिलीज़ हो गया है। और इस यही वो ऐसा टाइम होता है पीरियड ओवर होने के बाद कि जिस समय महिलाएं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो जाती हैं और ये एक्टिव होना उनके हार्मोन के बदौलत होता है, क्योंकि इस टाइम पे उनकी जो ड्राइव होती है वो भी बढ़ जाती है। और साथ ही साथ एक हार्मोन होता है जिसका नाम होता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, इसका स्तर भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ता है, क्योंकि जब अगर आपका अंडा रिलीज़ होता है इस टाइम पे आपके ड्राइव को बढ़ाने के लिए यही हार्मोन काफ़ी तेज़ी से इन्वॉल्व होता है और इस टाइम पे ही अंडा रिलीज़ होता है। तो होता क्या है कि जब ये डिस्चार्ज आता है, जब ये वजाइनल डिस्चार्जेस बढ़ते हैं ये हार्मोन की वजह से, तो ये जो सर्वाइकल म्यूकस जो इसको बोला जाता है, इस डिस्चार्ज को बोला जाता है, इसमें 90% वाटर का कंटेंट होता है। तो जिन महिलाओं को अगर डिहाइड्रेशन है, जिनकी बॉडी में पानी की कमी है, उनको ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है कि उनको रिलेशन के वक्त काफ़ी ज़्यादा पेन होता है। तो ये इंटरनल कारण होता है जो आपकी बॉडी में जो हार्मोन का बदलाव हो रहा है उसकी वजह से ये होता है। तो आप इसे क्योर कैसे कर सकते हैं? सबसे पहली चीज़ कि आपको आपकी बॉडी हाइड्रेटेड रहनी पड़ेगी, यानी कि जितनी भी लिक्विड इंटेक की चीज़ें हैं या फिर अगर वाटर का कंटेंट है, अगर आप उसके लेवल को मेंटेन करते हैं उससे ये प्रॉब्लम आपको दूर होती नज़र आएगी। साथ ही साथ दूसरा जो बड़ा फैक्टर होता है कि आपको अपने खाने में एल्कलाइन फूड को ज़रूर इन्वॉल्व करना चाहिए, ताकि उस एरिया का जो पीएच है, यानी कि जो सर्वाइकल म्यूकस की कंसिस्टेंसी है, वहाँ का पीएच है, वो आपके मेल के सेल्स के लिए काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल हो। तो अल्कलाइन फूड में आपको केला अच्छा रहेगा, दही अच्छा रहेगा, पालक अच्छा रहेगा, उस तरह की फूड आपको ज़रूर लेनी चाहिए। सौंफ का सेवन भी आपको ज़रूर करना चाहिए, इससे कि आपकी सर्वाइकल म्यूकस की जो कंसिस्टेंसी है वो अच्छी बनी रहे और टाइम पे आपको ये सर्वाइकल म्यूकस भी रिलीज़ हो सके।
थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है एक्सटर्नल होती है कि आप अपने पार्टनर के साथ कितने ज़्यादा कॉम्पेटिबल हैं, आपका कंफर्ट लेवल उनके साथ कितना ज़्यादा है। अगर आप उनके साथ कंफर्ट में हैं या फिर आपकी जो कॉम्पेटिबिलिटी है उनके साथ अगर अच्छी बन रही है तो उससे भी आपके सर्वाइकल म्यूकस की कंसिस्टेंसी अच्छी देखने के लिए मिलती है और महिलाओं को उस ड्यूरेशन में यानी रिलेशन प्लान करते वक्त ये सब परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है। तो आप अपनी बॉडी को इंटरनली बहुत अच्छे से मजबूत बनाइए और अपने फूड में आप हेल्दी फूड को शामिल करिए, हेल्दी डाइट को लीजिए, प्रॉपर तरीके से पानी का इंटेक रखिए तो आपकी ये प्रॉब्लम दूर होती सी नज़र आएगी। और साथ ही साथ अगर जो भी कपल्स काफ़ी ज़्यादा इच्छुक है, अगर उनको प्रेगनेंसी कंसीव करना है तो आपको इन सारी बातों को ध्यान में रखेंगे तो डेफिनेटली आपका एक महीने के अंदर ही प्रेगनेंसी प्लान हो सकता है। तो ये वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। लेकिन अगर आप जानना चाहते हैं कि आपकी जो private part का जो एरिया होता है उसके जो ढीलापन को आप किस तरह से ठीक कर सकते हैं तो यहाँ पर एक वीडियो की लिंक आ रही होगी, उसको जाकर ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। अगर आपको लगता है कि ये प्रॉब्लम है भी या नहीं है, आपको नहीं समझ में आता है कि इसके ऊपर वर्क करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, मतलब परेशान होने की ज़रूरत है या फिर नहीं ज़रूरत है, तो आपको नीचे वाली वीडियो को क्लिक करके ज़रूर देखना चाहिए कि आपको ये प्रॉब्लम है भी या फिर नहीं है। Thank you so much for watching Twins My World Care.